Junior accountant result की डिटेल जारी हो गई है। डिटेल जारी होने के साथ ही अब आपकी कट ऑफ बहुत कम जाने वाली है। ऐसा क्यों और किस लिए हुआ है ये आज की इस वीडियो में जानेंगे। अब अनुमानित कट ऑफ क्या रहेगी ये भी मैं आज की इस वीडियो में बताऊंगी। इसके अलावा सबसे बड़ी बात है कि कितने अभ्यर्थी पास होंगे, ये भी बहुत बड़ा सवाल है जो कि आज की इस वीडियो में डिस्कस होगा। लेकिन उसके लिए सबसे पहले कि रिज़ल्ट की जो डिटेल है वो मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दी है, डाल दी है। आप सभी चैनल के अबाउट सेक्शन में जाइएगा और वहाँ से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। आपको जितनी भी भर्तियाँ हैं उनकी सारी जानकारी टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जिससे आपको सारी जानकारी एक जगह मिल जाएगी। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि भाई कितने अभ्यर्थी पास होंगे, तो देखिए ग्यारह से साढ़े ग्यारह हज़ार अभ्यर्थियों को पास किया जाएगा, ये सबसे बड़ी बात है। इसके अलावा अब देखो कि कट ऑफ कम क्यों जाएगी, लेकिन अब कट ऑफ क्या रहेगी ये भी बड़ा सवाल है। अभी मेरे पास जो है वो दो से तीन कमेंट आए थे कि मैम ई डब्ल्यू एस की फ़ीमेल कट ऑफ क्या रहेगी, तो एक ने कहा कि मैम एक अनुमानित कट ऑफ पर आप पूरी वीडियो ही बना दो। तो मैंने यही कहा था कि मैं आपके लिए अनुमानित कट ऑफ की सही और सटीक जानकारी के साथ वीडियो बनाऊंगी। तो दोनों ही पर्पज़ अभी कंप्लीट हो गए हैं। तो हम बात करेंगे आज कट ऑफ क्या रहेगी, सभी की कट ऑफ के बारे में, S C, S T, general, E W S, female सभी की बात करेंगे। इसके अलावा कट ऑफ कम क्यों जाएगी ये भी मैं आपको बता दूंगी। तो सबसे पहली बात है कि कट ऑफ कम क्यों जाने वाली है। उससे पहले आपको बता दूं कि बोर्ड अध्यक्ष आलोक राज ने एक ट्वीट किया है, वही ट्वीट वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि वे सूचना सहायक का रिजल्ट सबसे पहले जारी करेंगे, उसके बाद और भी रिजल्ट जारी होंगे, उसके बाद कृषि सुपरवाइज़र का रिजल्ट जारी होगा, फिर junior accountant का जो है रिजल्ट जारी होगा, उसके बाद संगणक भर्ती का भी रिजल्ट जारी होगा। तो इस आधार पर देखा जाए तो उन्होंने यही कहा था पिछले ट्वीट में कि पाँच या छः जून से जो है आपके रिजल्ट जारी होना शुरू हो जाएंगे। तो यानी कि बारह जून तक जो है आपके junior accountant के रिजल्ट जो है वो जारी हो जाएंगे। तो आप लोग निश्चिंत रहे। अब बात आती है कि कट ऑफ कम क्यों रहेगी। सबसे बड़ी बात आप लोगों को भी पता है कि इस बार बोनस अंक नहीं दिए जाएंगे। अब बोनस अंक नहीं है तो ऐसे में जो है वो कट ऑफ का गेम ही बिगड़ गया। अगर बोनस अंक दिए जाते तो शायद कट ऑफ कुछ और होती, पर अब ऐसा नहीं है तो कट ऑफ तो कम जाएगी।
अब बात करते हैं कि कट ऑफ क्या रहेगी, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल यही है कि अनुमानित कट ऑफ क्या है और सही और सटीक कट ऑफ क्या है। तो देखिएगा, सबसे पहले जनरल, जनरल वालों को सबसे ज़्यादा टेंशन है कि उनकी कट ऑफ क्या रहने वाली है। अगर आप जनरल कैटेगरी से हो और आप लोगों के जो है वो 51% बन रहे हैं तो निश्चिंत हो जाओ, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। इसके अलावा ओबीसी जो है, अगर आप ओबीसी कैटेगरी में हैं, अगर आपके 48% बन रहे हैं, आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, आप जो है निश्चिंत हो जाए। अब बात करते हैं एससी, एसटी और ओबीसी की। अगर आप इस कैटेगरी में हो तो आपकी जो है वो 42% भी बन रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप लोग जो है निश्चिंत हो जाए। अब बात आती है ईडब्ल्यूएस की। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो अगर आपके 45 या 47 के बीच में परसेंटेज बन रहे हैं तो बिल्कुल आप भी निश्चिंत हो जाए। अब बात आती है फीमेल की। फीमेल जनरल है, ओबीसी है, एसटी एससी है ना, ईडब्ल्यूएस, ये सारी जो फीमेल की कैटेगरीज हैं इनके लिए परसेंटेज का सिर्फ इतना आधार है कि अगर आपके 38 से लेकर 40% बन रहे हैं तो आप पूरी तरीके से निश्चिंत हो जाए, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों का सिलेक्शन बिल्कुल होगा ही होगा। तो ये सारी अनुमानित कट ऑफ थी। इसके अलावा अगर कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में पूछ ले। मुझसे नहीं जुड़े हैं तो सबसे पहले चैनल से जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।